आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, आज के क्वेश्चन में हमसे ये पूछा गया है कि हमें उस बायोटिक एजेंट को आइडेंटिफाई करना है जो रिस्पॉन्सिबल होता है pollination के लिए इन सेल्विया फ्लावर। बेसिकली यहाँ पर सेल्विया फ्लावर की बात की गई है। फर्स्ट ऑप्शन है बी, सेकंड है बर्ड, थर्ड ऑप्शन है स्नेल और फोर्थ है बैट। तो दोस्तों अगर हम बात करें सेल्विया फ्लावर की, तो ये जो सेल्विया फ्लावर होता है इसके अंदर जो pollination की प्रोसेस होती है, हम कह सकते हैं वो pollination होता है थ्रू इंसेक्ट्स, ठीक है। और कोई सा भी pollination अगर इंसेक्ट के थ्रू होगा तो उस pollination को एक अलग हम टर्म से बोलते हैं और वो क्या होता है, एंटोमोफिली। एंटोमोफिली मतलब वो pollination जो इंसेक्ट के थ्रू हो रहा है। अब अगर हम बात करेंगे कि सेल्विया फ्लावर की, तो सेल्विया फ्लावर जो है हम इसके कहेंगे कि ये जो फ्लावर है इसका जो हम कह सकते हैं लार्ज फ्लावर होते हैं या फिर हम कह सकते हैं लार्ज साइज फ्लावर होते हैं। और बेसिकली ये जो हम कह रहे हैं बी, ये क्या है, बहुत ही कॉमन एक ऐसी इंसेक्ट है जिसके थ्रू क्या होता है, pollination होता है। मतलब ये पॉलिनेटिंग एजेंट है, बहुत ही कॉमन पॉलिनेटिंग एजेंट है। और साथ में अगर हम बात करें कि जितने भी ऐसे फ्लावर्स होते हैं जिसके अंदर इंसेक्ट के थ्रू pollination हो रहा है, तो वो फ्लावर लार्ज साइज के होते हैं और हम ये कह सकते हैं कि वो फ्लावर क्या होते हैं, कलरफुल होते हैं, उनके अंदर फ्रेगनेंट रहती है, हम कह सकते हैं। उस फ्रेगनेंट की वजह से, उस खुशबू की वजह से बीज या फिर दूसरे इंसेक्ट उनकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं और साथ में उनके अंदर नेक्टर की भी प्रेजेंस होती है। और ये जो सेल्विया फ्लावर है, अगर मैं आपको इसकी फैमिली बताऊं कि ये फ्लावर कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है, तो ये बिलोंग करता है टू द फैमिली लेबियाटे, ठीक है। और हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ए, बीज। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।